Hey guys, welcome back to OptinInfluencers. आप सभी का फिर से बहुत बहुत वेलकम है आज की वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं luna के बारे में, टेरा के बारे में। terra luna जो भी है आपको पता होना चाहिए टेरा कौन है। टेरा अभी तक आपको पता ही होगा, पिछले साल इसने सबसे ज़्यादा रिटर्न लाके दिया है मेरे पूरे पोर्टफोलियो में एंड आप लोगों को भी लाके दिया होगा, क्योंकि टेरा के कोलंबस अपग्रेड के बारे में मैंने आपको टाइम रहते बताया था चैनल पर। अगर आप पहली बार आए हो और आपको नहीं पता है कि हमारा चैनल किस बारे में है, तो हम यहाँ पर आपको फंडामेंटल रिसर्च करा के देते हैं CRYPTO से रिलेटेड ऐसे प्रोजेक्ट, ताकि आपको मेहनत ना करनी पड़े, हम ढूंढ के लाते हैं और ऐसे प्रोजेक्ट जो प्रॉमिसिंग है, जो फ्यूचर में सच में होल्ड करते हैं वैल्यू जो प्रोवाइड करेंगे। तो Terra is one of them and आप लोगों को टेरा में अगर इन्वेस्ट करना है तो I think this is the perfect time to buy the dip, because Terra can go to much higher. You know, अभी आपको पता चलेगा कि ऑल टाइम हाई जो टेरा का है वो 103 डॉलर के आसपास का है, गिवन द सप्लाई डायनामिक्स। अभी मैं आपको एक चीज़ समझाने वाला हूँ क्यों टेरा जो है वो आने वाले टाइम में one of the most valuable crypto बन जाएगा और टॉप पे आना डिजर्व करेगा। आई थिंक टॉप फाइव और टॉप अभी फ़िलहाल के कॉइन्स में अगर हम आपको दिखाएं तो यहाँ पर आया भी है कि नहीं, देख लेते हैं हम लोग ज़रा कि टॉप CRYPTO में टेरा है कि नहीं। टेरा अभी फ़िलहाल नहीं है यहाँ पर कहीं भी, भी टॉप फाइव में, और सिक्स सेवन कहीं पर भी नहीं है। टेंथ नंबर पर टेरा है। I think with time Terra deserves to be in the top five coins and top five क्यों होगा मैं आप लोग को यही समझाने वाला हूँ इस वीडियो में। फिलहाल हम लोग technical analysis point of view से देखें तो Terra is around some huge volume area and the base line मैंने ड्रॉ की है टेरा की, ये मैंने आपको रेंज बताई थी। कौन सी रेंज है ये? ये है टेरा की 54 से लेकर 55 से लेकर आसपास समथिंग समथिंग, यहाँ से लेकर ये नीचे 45 के आसपास तक, ठीक। तो ये दस डॉलर की रेंज है जहाँ पर आप टेरा को एक्यूमुलेट कर सकते हो। पर दूसरी जो बेस लाइन है जहाँ पर अच्छी खासी 111 मिलियन वॉल्यूम, 107 मिलियन वॉल्यूम और 86 मिलियन वॉल्यूम देखी गई, वो है बेस लाइन हमारी। और बेस लाइन क्या है ये हमारी, ये है अराउंड परफेक्ट बाइंग जिसको हम कहते हैं, थर्टी नाइन या फोर्टी डॉलर से लेकर ये है thirty two dollar, thirty three dollars तक। तो ये हमारी बेस लाइन है टेरा के इस बेयर मार्केट की, और आई होप कि यहाँ पर हिट करे तो अच्छी बात है, हमारी बहुत अच्छी एंट्री हो जाएगी। पर फिलहाल इस रेंज में ही भी, भी रेंज में भी इसको बाय करना बहुत अच्छी चीज़ होगी। अब मैं आपको समझाता हूँ टेरा के बारे में, टेरा की सप्लाई डायनेमिक्स और इंपॉर्टेंट चीज़ें जो टेरा के बारे में मुझे आपको बतानी है। अगर आप टेलीग्राम आप पे हमसे नहीं जुड़े हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी, वहाँ पर देखिए हम चार्ट्स डिस्कस करते हैं और भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो बुक्स वगैरह मैं आपसे सजेस्ट करता हूँ, आपको जो भी मैं सीखता हूँ वहाँ पर शेयर करता हूँ। तो टेलीग्राम की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और ज्वाइन करना मत भूलिएगा। अब बात करते हैं टेरा के बारे में।
तो करेंटली टेरा की जो सप्लाई है वो मुझे आपको बतानी है। टेरा की टोटल सप्लाई वन बिलियन के आसपास आई थिंक है और यहाँ पर आप देखो मैक्सिमम सप्लाई वन बिलियन के आसपास है, टोटल सप्लाई 818 मिलियन है, लेकिन सर्कुलेट सिर्फ 400 मिलियन कर रही है। और इसमें अगर मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज़ बताऊँ तो 127 मिलियन जो, जो सप्लाई है वो यहाँ पर have been burn thus far, यानी कि अभी तक एक सौ सत्ताईस मिलियन luna जो है वो बर्न कर दिए गए हैं। आपको पता है कोलंबस अपग्रेड के बाद यूएसटी बनाने के लिए टेरा का खुद का एक स्टेबल कॉइन है जिसको कहते हैं यूएसटी, और यूएसटी बनाने के लिए टेरा को बर्न करना पड़ता है, और यूएसटी और आपको luna बनाना है तो यूएसटी को बर्न करना पड़ता है। तो इन दोनों में एक कोरिलेशन है जिसकी वजह से इन दोनों का रिलेशन काफ़ी आगे ले जाएगा टेरा को। कैसे? करंट रिमेनिंग सप्लाई कितनी बची अब? 873 मिलियन बची खाली, ठीक। अब उसमें 468 अगर मैं यहाँ पर दिखाऊँ आपको तो समथिंग समथिंग 800 ही दिखा रहा है। करंटली 868, 873 मिलियन सप्लाई बची, उसमें से 468 मिलियन luna जो है वो टेराफॉर्म लैब्स के पास है, यानी कि टीम के पास, कंपनी के पास जो इनकी है। तो वो जो कंपनी होती है उसकी एक पॉलिसी होती है वो ये होती है कि 468 मिलियन टेरा जो है वो धीरे धीरे बेचे भी जाएंगे तो धीरे धीरे, या पहले तो लॉक किए जाते हैं, अगर बेचना भी होगा तो धीरे धीरे बेचेंगे ताकि मार्केट ना हिले, तो पता भी नहीं चलेंगे। तो 468 मिलियन को भी हम इलिक्विड मान सकते हैं फिलहाल के लिए, सॉफ्ट इलिक्विड, एंड ये हमें 468 को भी हम 1 बिलियन से माइनस कर सकते हैं, ठीक। टोटल हमारे पास कुछ बचेंगे, कितने बचेंगे हमारे पास? लगभग लगभग 258 उसके बाद बचेंगे हमारे पास, ठीक। इतनी सप्लाई बची खाली 252 मिलियंस के आसपास। उसके बाद यहाँ पर बहुत अच्छे से समझाया गया कि, कि यहाँ पर आप देखिए कि बचे हुए luna में अगर हम ये अनुमान लगाएं कि आगे आने वाले टाइम में luna और कितने बर्न होंगे, तो आप देखोगे कि 10 billion UST at the end of 2021 थे, और ये यूएसटी की डिमांड बढ़ने ही वाली है क्योंकि यूएसटी टेदर यूएसडीटी के और आपके बीयूएसडी या फिर बाकी स्टेबल कॉइन से काफ़ी अलग है। अगर यूएसटी की डिमांड बढ़ेगी तो luna बर्न होगा, और luna बर्न होगा तो उसका सप्लाई कम होगी, सप्लाई कम होगी तो luna जितना बर्न हुआ है उसका प्राइस डिपेंड करता है यूएसटी पे, और luna का प्राइस बढ़ेगा क्योंकि luna ख़त्म, जो यूएसटी है luna बनाने के लिए, यूएसटी को बनाने के लिए luna को ख़त्म करना पड़ता है, और luna ख़त्म होगा तो उसकी सप्लाई कम होगी, सप्लाई कम होगी तो डिमांड बढ़ेगी। इसकी वजह से बहुत ज़्यादा लोग बुलिश हैं luna को लेकर। अब अगर हम एट द करंट रेट बात करें जिस हिसाब से luna बर्ड बर्न हो रहे हैं, ये देखिए 460,000 यानी 4,60,000 के करीब luna बर्न होते हैं एक दिन में, एंड ये एक बहुत अच्छा रेट है। इस हिसाब से अगर हम अनुमान लगाएं तो 71 मिलियन luna जो है अगले 6 महीने में बर्न हो जाएंगे, और इसकी वजह से और ज़्यादा यहाँ पर प्राइस बढ़ने के चांसेस है। luna की प्राइस बढ़ती है तो बर्न कम होता है luna, क्योंकि एक luna के बदले में कम मिनट जो है मोर यूएसडीटी आएंगे। luna की प्राइस बढ़ेगी तो आपको कई सारे यूएसडी बर्न करके एक luna खरीदना पड़ेगा, एक luna लेना पड़ेगा। पर अगर luna की प्राइस नीचे गिरती है तो आपको और luna बंद करके वापस से यूएसटी लेने पड़ेंगे, तो luna ज़्यादा बर्न करने पड़ेंगे। तो मेरे कहने का मतलब क्या है कि luna की प्राइस गिर रही है अभी, तो आपको कौन सा केस दिख रहा है, अभी गिरी हुई है। पिछले एक दो महीने से जब से मार्केट क्रैश हुई है वो हमारे लिए एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, ये मुझे आपको बताना है। जैसे यहाँ से एक डाउनफॉल आया है luna में, यहाँ से कितना डाउनफॉल आया, लगभग लगभग पचास परसेंट luna गिर गया। तो ये जो luna गिरा है इस दौरान ज़्यादा luna बर्न होंगे, इस दौरान उठने के दौरान नहीं, luna गिरने के दौरान ज़्यादा बर्न हो रहे हैं, ये मुझे आपको समझाना है। क्यों यहाँ पर जब गिरता है तो उसमें क्या होता है कि आपको ज़्यादा luna बर्न करने पड़ेंगे ताकि आप यूएसटी बता बना पाओ, क्योंकि प्राइस जो है कम हो जाएगी तो आपको ज़्यादा luna बर्न करने पड़ेंगे। This is what I mean, ठीक। तो ये एक चीज़ है जो मुझे आपको समझानी है। और बाकी स्टेकिंग के हिसाब से बताते हैं, एक लाख सत्ताईस एटी सेवन थाउजेंड luna जो है हर दिन स्टेक किए जा रहे हैं। इस रेट से अगर हम देखें तो आने वाले टाइम में काफ़ी ज़्यादा luna जो है स्टेक होने वाले हैं और उसका भी एक अमाउंट दिया गया है। तो अगर हम देखें तो 93 मिलियन luna वापस से अब हमारे पास बचते हैं। 93 liquid Luna is only 93 million, यानी इस टोटल सप्लाई में अगर हम देखें तो वन बिलियन की मैक्स सप्लाई थी, फिर टोटल सप्लाई हमारे पास आठ सौ अट्ठारह मिलियन दिखा रहा है। सर्कुलेटिंग अभी सिर्फ 400 है, कुछ टेराफॉर्म स्लैब का हटा दिया गया होगा। फिर इसमें भी टोटल सिर्फ हमारे पास सारी कैलकुलेशन करने के बाद बचते हैं सिर्फ 93 मिलियन luna. और ये जो 93 मिलियन luna है उसके हिसाब से आप देखोगे मार्केट कैप है 20 बिलियन डॉलर का। अगर हम इसी मार्केट कैप से सोचें और पूरी CRYPTO मार्केट अगर ग्रो करेगी, 5 बिलियन डॉलर भी luna में आता है आने वाले टाइम में, तो पाँच पच्चीस बिलियन डॉलर को अगर हम डिवाइड कर दें, ठीक, और मान लो 93 दिया है ना, तो मैं इसको सिंपल करने के लिए 100 मानता हूँ कि 100 मिलियन जो है luna की सप्लाई जो है वो रहेगी। हाँ, लिक्विड लिक्विड सप्लाई कौन सी होती है, जो बेची जा रही, खरीदी जा रही, ट्रेडिंग में यूज़ हो रही है। तो आप देखोगे 250, 250 डॉलर मिनिमम luna का प्राइस है, अगले छः महीने के अंदर जा सकता है। तो ये मिनिमम प्राइस बताया मैंने, लेकिन आपको पता है कि एज अ CRYPTO मार्केट जब ग्रो करेगी तो 20 बिलियन डॉलर मार्केट कैप इसका अभी है। अगर मैं मार्केट कैप आपको दिखाऊँ 180 दिन का, और luna जब अपने टॉप पे था तब मार्केट कैप इसका पहुँचा था 36 बिलियन का। अगर मैं उस हिसाब से कैलकुलेटर करने लगा तो यहाँ पर आपको पता चलेगा कि क्या है इसका गज़ब। देखिए आप 36 बिलियन ना, तो मैं यहाँ पर 36 बिलियन अगर डालूँ तो 36 बिलियन, छत्तीस तीन तीन छः तीन नौ, ठीक। तो 36 बिलियन को अगर हम डिवाइड करें, इसकी 100 मिलियन अब आगे आने वाले टाइम में इसके करीब होगी, तो आप देख सकते हो 360 डॉलर तो अभी भी इसमें पोटेंशियल है एट मैक्स। अगर ये अपनी खाली मार्केट कैप को वापस ले आता है, जितना मार्केट कैप इसके पास था तो उतना मार्केट कैप अगर वापस लेने जाएगा तो आराम से 360 होगा, उससे भी ऊपर होने के चांस है। दैट्स वाई मेरा प्रोजेक्शन जो luna को लेकर है वो बेसिकली पहला ढाई सौ डॉलर का है, और मुझे लगता है कि लॉन्ग टर्म में luna जो है वो जा सकता है at least a thousand dollars, at least a thousand dollar. Yes, मैं सही कह रहा हूँ, अभी भी luna में बहुत पोटेंशियल है। यानी मैं लॉन्ग टर्म जब मैं बोल रहा हूँ तो ये लॉन्ग टर्म मैं बात कर रहा हूँ आने वाले टाइम में लगभग लगभग आप देखोगे लगभग एटलीस्ट पाँच साल या तीन साल में luna इतना तो जाएगा, आई थिंक इतना जाना ही चाहिए। तो ये जो मेरा लॉन्ग टर्म टारगेट है वो luna को लेकर है एंड आई होप आप लोगों को भी वीडियो अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी, क्योंकि समझ में आएगा कि luna क्यों, मैं आपको लॉजिक के साथ समझा रहा हूँ क्यों luna बढ़ सकता है। ठीक, luna की जो सप्लाई है, लिक्विड सप्लाई जो कि खर्च की जाएगी, ट्रेडिंग में यूज़ होगी, वो बहुत कम है and that's why I believe कि Luna can do a little more and आपको यहाँ पर अच्छे रिटर्न्स ला कर दे सकता है विद टाइम luna. <clears throat> तो ये थे हमारी वीडियो, आई होप आपको अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.